हेलो, नमस्कार, जय श्री कृष्ण, राधे राधे। कैसे हैं सब? I am Amarnath Anand, Anna sir, BTech from IIT Delhi and co founder director Nucleus Kota. I hope सब बहुत अच्छे से होंगे और अच्छे से पढ़ाई कर रहे होंगे और आपको पता भी होगा कि इस पर्टिकुलर चैनल पे हम लोग कर रहे हैं क्या, दिस ईयर क्वेश्चंस। तो हम कर रहे हैं PYQ'S, कौन कौन से सेशंस के कर रहे हैं जो फरवरी या मार्च में ऑलरेडी हो चुके हैं, jee main के दो अटेम्प्ट, उससे जो क्वेश्चंस हैं वो करे जा रहे हैं, राइट। तो ये एक प्लेलिस्ट भी बना हुआ है दिस ईयर क्वेश्चन का, तो आप उस प्लेलिस्ट को भी देख सकते हैं। इसमें बहुत सारे वीडियोस मैंने ऑलरेडी ऐड कर रखे हैं और जो बचे हुए चैप्टर्स हैं उनके वीडियोस को भी मैं कंटिन्यूसली ऐड करने की कोशिश करता जा रहा हूँ जैसे जैसे टाइम मिलता जा रहा है, राइट। तो आई होप आप इन सबको देख रहे होगे, अच्छे से लर्न कर रहे होगे। इन केस आपको लग रहा है कि प्रैक्टिस की कमी है तो आप इस पर्टिकुलर सीरीज को जरूर अच्छी तरीके से करके देखिए, क्योंकि इसमें मिलते हैं आपको रेलेवेंट चॉइस वाले सवाल, राइट। तो सबसे ज़्यादा ज़रूरी क्या होता है कि अगर हम इन सवालों को अगर वीडियो के फ्लो के साथ करते जाएंगे तो डेफिनेटली जो है आप विद इन टाइम भी इसको करने की प्रैक्टिस को और एनहांस कर पाएंगे। तो अगर आप वीडियो के साथ साथ आप क्वेश्चंस को करने की कोशिश करें तो मेरा मानना है कि ज़्यादा आपको इफेक्ट आएगा, राइट। लेकिन अगर आप पॉज करके काफ़ी लंबा समय लेते जा रहे हैं तो फिर समय लग सकता है। पॉज करके जरूर करें, लेकिन तीन से चार मिनट में मैक्स टू मैक्स करते हुए आगे बढ़ते जाएं, राइट। और फिर उन सवालों को दोबारा से ट्राई करें जो कि नहीं हुआ या उसके सॉल्यूशंस जरूर देखें। अगर आपको लगता है कि आपका पर्टिकुलर मेथड अगर कहीं से लंबा लग रहा है या कुछ ऐसा भी है तो भी आप सॉल्यूशन जरूर देखें। हो सकता हो कोई नई अप्रोच आपका इंतजार कर रही हो, राइट। तो उस नए अप्रोच को भी अगर आप आगे आने वाले सवालों में करेंगे तो डेफिनेटली मेरा मानना है कि वो सारी चीज़ें जो हैं काफ़ी अच्छी हो सकती हैं। तो ये आपके लिए बहुत सुनहरा चांस है, इसको आप करते जाइए और जितनी अच्छी तरीके से करिएगा तो उतना ही मजा आएगा। तो आज हम क्या देखने वाले हैं? आज हम देखने वाले हैं method of differentiation और application of derivative का सवाल। method of differentiation के दोनों अटेम्प्ट मिला के दो ही सवाल पूछे गए हैं और बाकी 14 क्वेश्चन जो हैं that is from application of derivative. इसलिए मैं हमेशा कहता हूं कि application of derivative का जो वेटेज है वो काफ़ी ज़्यादा रहता है, तो इसलिए आपको हमेशा इस तरह के पर्टिकुलर जो चैप्टर्स हैं उसको अच्छी तरीके से करते रहना चाहिए। और सबसे इंपॉर्टेंट सूचना कि अगर अभी तक आपने इस पर्टिकुलर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द इसको सब्सक्राइब कर दें, लाइक बटन जरूर प्रेस कर दें और साथ ही साथ नहीं बेल आइकन को भी प्रेस कर दें। तो चलिए चलते हैं, करते हैं क्या आज दिस ईयर क्वेश्चंस को, राइट। पहला सवाल है, let me show you the first question. Yes, this is the first question. ये क्वेश्चन वैसे तो देखो तुम लोगों ने देखा जरूर होगा, अगर आप, जैसा कि मैं हर बार कहता हूं कि भाई आप अगर jee main की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो jee advanced की एक्सरसाइज को जरूर अच्छी तरीके से कीजिए, क्योंकि बहुत बार क्या होगा कि jee advanced के जो क्वेश्चंस हैं वही आपको directly as it is jee main में पूछ लिए जाते हैं। और बहुत बार ऐसा भी होता है कि थोड़ा चेंज कर कर पूछा जाता है, लेकिन आप मान के चलिए कि बहुत सारे सवाल ऐसे भी होते हैं जो jee advanced के डायरेक्टली jee main में आ जाते हैं। ये एक ऐसा ही सवाल है। जिन बच्चों को याद हो तो g double dash n plus half minus g double dash half एक क्वेश्चन में पूछा गया था। बिल्कुल सेम तरह का सवाल था, f of x plus one equal to x f x, g x is L N F x, ये सारी चीजें सेम थी, बस लास्ट में आपसे जो पूछा गया था that was g double dash capital N plus half minus g double dash half. तो बिल्कुल एज इट इज सेम तरह का सवाल है। एंड आई होप कि जिन बच्चों ने उसको अच्छी तरीके से किया होगा, क्योंकि रिवीजन में भी मैं बार बार बोल रहा हूँ, एक ही चीज़ों को बार बार बोल रहा हूँ कि आपको ज़रूरत है कि जितने भी हम एक्सरसाइज कर चुके हैं उनको अच्छी तरीके से करें, तो ही जाकर वो मामला बहुत अच्छा होने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो पहले सवाल के साथ। तो जो भी मैं बोल रहा हूँ बार बार उस चीज़ को फॉलो करने की कोशिश कीजिए दोस्त, सो that कि आप उससे ज़्यादा से ज़्यादा लाभ उठा पाएँ और आईआईटी और एनआईटी में जो अपनी सीट है वो कंफर्म करा पाएँ, राइट। देखिए सबसे पहले चीज़ क्या दी हुई है दोस्त, आई होप ये विजिबल होगा, देख लेता हूँ एक बार मैं। Yes, f x plus one equal to x f x, और आपको एक और डेटा दिया हुआ है कि g x is L N f x. तो इन दोनों को देखते हुए मैंने बतलाया था while solving that particular question also कि आप सीधा सीधा क्या कीजिए कि इसके दोनों साइड लॉग ले लीजिए। तो जैसे ही लॉग लीजिएगा तो this will become L N f x plus one and this is going to be L N of x f x. What is guys L N of x f x? This is going to be L N x plus L N f x. तो अब सबके साथ हम पहचान कौन खेलने की कोशिश करेंगे। आप देख सकते हो L N f x plus one किसके बराबर होगा। अगर g x L N f x है तो L N f x plus one मेरा मानना है कि this is going to be g of x plus one, right. और ये इधर जो प्लस एल एन एफ एक्स को इधर ले आएगा तो minus g x and that is L N x. इसके आगे जब आप सवाल देखिएगा तो आपसे जो डेटा पूछा गया है that is modulus of g double dash five minus g double dash one, यानी कि हमें सेकेंड ऑर्डर डेरिवेटिव तक जाना पड़ेगा। तो इसी को दो बार डिफ्रेंशिएट कर देते हैं, इस पर्टिकुलर रिश्ते को कितनी बार डिफ्रेंशिएट कर देते हैं, दो बार। तो this is going to be g double dash x plus one, पहली बार डिफ्रेंशिएट कीजिएगा जी डैश एक्स प्लस वन, दूसरी बार डिफ्रेंशिएट कीजिएगा g double dash x plus one minus g double dash x equal to, अब एल एन एक्स की बारी है तो एल एन एक्स को पहली बार डिफ्रेंशिएट कीजिएगा तो वन बाई एक्स और दूसरी बार कीजिएगा तो minus of one upon x square. तो ये g double dash five minus g double dash one कैसे बनाए, तो इसमें जैसा कि हमने उस क्वेश्चन में भी देखा था कि हमने एक्स की वैल्यूज रखी थी और फिर एक सीरीज जनरेट हो गया था जो कि कैंसिलेशन से बना रहा है। जैसे जी डबल डैश फाइव चाहिए तो कैसे बनाओगे, एक्स को फोर रखोगे, लेकिन जैसे ही फोर रखोगे जी डबल डैश फाइव तो होता है, लेकिन ये जी डबल डैश फोर भी होता है। तो हमारे पास फोर रखने से तो सिर्फ g double dash five minus g double dash four की वैल्यू आएगी, राइट। लेकिन अब हमें क्या सोचना पड़ेगा कि अगर हमें further g double dash one तक जाना है तो फिर हम एक्स की वैल्यू थ्री फिर से रखें, तो वो g double dash four minus g double dash three देगा। जब दोनों को जोड़ोगे तो g double dash five minus g double dash three आएगा। अब आप सोच रहे हो क्या बोल दिया सर, मैं करके दिखाता हूं आपको और मजा आएगा। तो फोर थ्री टू और हम लोग बोल सकते हैं कि लास्ट वैल्यू क्या रखने वाले हैं दोस्तों, वन। तो चलिए एक एक करके इसमें वैल्यूज हम लोग रखते हैं। तो जैसे मैंने बोला था कि फोर रखिएगा तो ये एक्सप्रेशन क्या बनने वाला है, g double dash five minus g double dash four and it is going to be minus of one upon sixteen on this side. Mod का भी मतलब समझ में आ रहा होगा आपको। जी डबल डैश आपने थ्री रखा, थ्री रखते ही ये फोर बना और minus g double dash three और बन गया माइनस वन अपॉन नाइन। अब जैसे ही आपने नेक्स्ट वैल्यू उसमें रखी, पुट करी टू, तो this is g double dash two और minus g, sorry sorry g double dash three minus g double dash two equal to minus one by four. और अब देखिए लास्ट वैल्यू रखते हैं जी डबल डैश टू और minus g double dash one. अब दिख रहा है आपको जो मैं कह रहा था वो हो रहा है, ठीक है ना। तो हमने टू रखा और फिर लास्ट में रखा वन, तो ये बनेगा। तो जैसे ही आप जोड़िएगा तो ये इसके साथ, ये इसके साथ और ये देख लीजिए इसके साथ कैंसिल आउट हो जाएगा। ये थोड़ा सा गलत मेरे ख्याल चला गया है, ये शायद, चलिए मैं फिर से लिख देता हूँ, ये जी डबल डैश वन है, ठीक है ना, जी डबल डैश वन है, ठीक है। तो जैसे ही आप इन सबको साइड को ऐड कीजिएगा तो आप देख लो g double dash five minus g double dash one बना, राइट, जैसे ही जोड़ा। और इधर की साइड से एक माइनस साइन पूरे से कॉमन आएगा और one by sixteen, one by nine, one by four, तो इन सब का एलसीएम आपको पता ही होगा वन फोर्टी फोर। तो पहले से क्या आएगा, nine plus sixteen plus thirty six and I hope is last one forty four. तो मुझे लग रहा है कि, अ, एक सौ साठ और पैंतालीस, शायद दो सौ पाँच लग रहा है, टू नॉट फाइव वन। और इसका mod पूछा है तो मुझे लग रहा है कि this is going to be two zero five upon one forty four. तो मेरे ख्याल से ये आपको ऑप्शन वन में दिख रहा होगा, राइट। तो I hope ये जो डेरिवेटिव, method of derivative का सवाल है आपको, अ, बहुत अच्छे से method of differentiation का सवाल है समझ में आ गया होगा। तो वेरी गुड, आगे मूव ऑन करते हैं सेकेंड क्वेश्चन पे। सेकेंड क्वेश्चन भी मैंने डेरिवेटिव का ही सवाल लिया है दोस्तों। चलिए देखते हैं सेकंड क्वेश्चन क्या है। तो सेकंड क्वेश्चन अगर आप देखोगे तो इस तरह का सवाल हम इनवर्स में जरूर करते हैं, एफ एक्स इक्वल टू। चलिए देखते हैं क्या है। तो कि ये जो एफ एक्स इक्वल टू आ रहा है, this is sine of cos inverse.
वन माइनस टू की power two x upon one plus two की पावर टू एक्स, इसका फर्स्ट ऑर्डर डेरिवेटिव बोल रहा है। किसका फर्स्ट ऑर्डर डेरिवेटिव किसके बराबर है, minus b by a L N two, और ए और बी की वैल्यूज इंटीजर्स इंटीजर्स हैं। ये मेरे ख्याल से नॉर्मली समझ में भी आ रहा है कि cos inverse of one minus something का स्क्वायर है, मतलब टू की पावर एक्स का स्क्वायर है, राइट, और वन प्लस टू की पावर एक्स का स्क्वायर है। तो अगर आपको याद हो तो हम इन्वर्स में इस तरह की चीज़ें uh, करते हैं, like cos inverse of one minus t square upon one plus t square, right. तो t greater than equal to zero पे जैसे हमें पता है कि टू टेन इनवर्स एक्स होता है, तो हम लोग बोलेंगे यहाँ पे एक काम कर सकते हैं हम लोग कि टू की पावर एक्स को कुछ मान लेते हैं, जैसे मान लिया हमने टी मान लिया, तो एक चीज़ तो समझ में आती है कि टी हमेशा पॉजिटिव होगा, राइट। तो अब मैं इसको पहले सिंप्लीफाई कर लेता हूँ, फिर अपन इस पे खेलेंगे, ठीक है। तो साइन ऑफ क्या है, कॉस इनवर्स, और इसको अगर आपने टी माना है दोस्तों तो ये वन माइनस क्या है दोस्त, टी स्क्वायर, और नीचे क्या दिख रहा है आपको, वन प्लस टी स्क्वायर। आप देखो ध्यान से, तो हम लोग बोल सकते हैं कि अगर ये चीज़ आ रही है तो t greater than equal to zero के लिए बात करें तो in fact t greater than zero है भी, तो ये अंदर वाली चीज़ क्या बन जाएगी, मुझे लग रहा है कि ये अंदर वाली चीज़ बन जाएगी sine of two tan inverse t, याद आ रहा है क्या? तो ये इनवर्स का सिंप्लीफिकेशन है, सिंपल सा। तो sine of two tan inverse t I hope is clear. अब हम लोग बोल सकते हैं कि जो हम एफ एक्स लिखेंगे वो क्या लिखेंगे, sine of two tan inverse two की पावर एक्स। आपको समझ में आ रहा है, sine of two tan inverse two raise to the power x. तो अगर ये sine of two tan inverse two raise to the power x है, तो जब आप इसका फर्स्ट ऑर्डर डेरिवेटिव हम लोग निकालने की कोशिश करेंगे that is f dash x, तो साइन का पहले क्या होगा दोस्तों, कॉस, कॉस ऑफ क्या हो जाएगा टू टेन इनवर्स टू की पावर एक्स, नहीं तो अगर टू टेन इनवर्स टू की पावर एक्स जो है अगर वो कॉस का हो गया तो हम लोग बोल सकते हैं अब इसके आगे कि अब बचे हुए का भी डेरिवेटिव आएगा। जब बचे हुए का डेरिवेटिव लिखेगा तो टू इज अ कांस्टेंट, तो वो बाहर आ जाएगा। और टेन इनवर्स का क्या होता है, one upon one plus t square, जो है क्या टू की पावर एक्स, तो टू की पावर एक्स का होल स्क्वायर मल्टीप्लाइड बाई टू की पावर एक्स का दैट इज टू की power x into L N two. हम सही डायरेक्शन में जा रहे हैं, ये देख के भी फील हो रहा है क्योंकि एक एल एन टू का भी फैक्टर हमारे क्वेश्चन में भी है दोस्त, राइट। तो अब अगर हम लोग इसके बारे में बात करें तो this is going to be cos two tan inverse, और हमें किसी पॉइंट पे निकालना है and that point is I hope x equal to क्या लिखा हुआ है आपके पास, वन। तो हम लोग एक्स इक्वल टू वन पे अगर हम लोग निकाल रहे हैं इस फर्स्ट ऑर्डर डेरिवेटिव को, तो लेट अस कैलकुलेट नाउ। तो cos of two tan inverse two.
into two into one upon, ये टू का स्क्वायर हो जाएगा तो फोर प्लस वन क्या हो जाएगा five into two into L N two. अब बोलोगे अब क्या करना है, तो cos two tan inverse two, ये तो मेरे ख्याल से इनवर्स में आपको पहले क्लास में ही सिखाया जाता है कि इसको कैसे निकाले। जैसे इसको अगर आपने थीटा माना, इसको अपन ने क्या मान लिया, इस पूरी चीज tan इनवर्स टू को अगर थीटा मान लिया, तो यानी हम लोग ने tan इनवर्स टू को अगर आपने थीटा माना तो एक्चुअली यहाँ पे हम क्या वैल्यू निकालने वाले हैं दोस्तों, cos of two theta. And what is cos of two theta, one minus tan square theta upon one plus tan square theta. तो हम लोग को ये वैल्यू समझ में आ गई क्या, किसके बराबर आ रही है, बिल्कुल समझ में आ गई साहब। हम लोग बोलेंगे this is going to be four, तो one minus four is minus three upon five. तो मेरे ख्याल से ये वैल्यू क्लियर है, माइनस थ्री बाई फाइव है, इंटू आगे की वैल्यूज भी क्लियर है, फोर बाई मेरे ख्याल से कितना है, फाइव है, इंटू एल एन टू है, मतलब this is going to be what, minus of twelve upon twenty five type का, और इंटू शायद क्या आएगा एल एन टू। और यही चीज के बारे में बोल रहा है क्या कि this is going to be what, minus of b upon a, right. तो अगर ये minus of b upon a है दोस्त, समझ में आ रही बात, तो मुझे लग रहा है कि यहाँ से हम ए और बी का वैल्यू निकाल सकते हैं, आई होप। तो एक चीज़ और बोल रहा है वो देख लेते हैं एक बार, मिनिमम भी लिखा हुआ है मेरे ख्याल से, तो क्या लगता है मिनिमम किस लिए लिखा होगा, आप सोचो। तो मतलब जैसे कोई बोले कि नहीं सर मैंने इसको टू से मल्टीप्लाई कर लिया वगैरह वगैरह, तो वो चीज़ें पॉसिबल नहीं होंगी। तो देखो बी मेरे ख्याल से ट्वेल्व हो गया और ए क्या हो गया बोलो आप, ए हो गया ट्वेंटी फाइव, ए हो गया क्या ट्वेंटी फाइव। और हमारे को क्वेश्चन में जो बोल रहा है ना, मेरे ख्याल से a square minus b square की मिनिमम वैल्यू का mod बोल रहा है। तो देखो दोस्त इसमें कुछ खास नहीं है, मिनिमम जैसे आप कोई बोले इसको ट्वेंटी फोर ले लिया मैंने, इसको फिफ्टी ले लिया, तो भी रेशियो तो सेम रहेगा, लेकिन हमको पता है इसकी वैल्यू बढ़ जाएगी। तो यानी इसके हिसाब से आप देख सकते हो कि मुझे लग रहा है कि this is going to be पच्चीस बारह सत्ताईस सैंतीस और इंटू शायद हो जाएगा सैंतीस गुने कितना हो जाएगा, पच्चीस में से बारह गया तेरह ना, देख लो एक बार तेरह। तो I hope this is going to be तेरह सौ इक्यानवे के एक नौ तेरह तीन उनतालीस नौ अड़तालीस, फोर एट्टी वन आएगा शायद आंसर। तो चलिए मेरे ख्याल से method of differentiation के दो सवाल थे और दोनों अपन ने आसानी से निकाल लिए, ठीक है ना। हालांकि ऐसा नहीं था कि बहुत ईजी सवाल थे, जो बच्चे jee advanced अच्छे से करते हैं और इनवर्स में भी अच्छी पढ़ाई कर पढ़ते हैं वही इस तरह के सवालों को अच्छी तरीके से निकाल पाएंगे, राइट। तो यानी कि पढ़ने की जरूरत jee mains के लिए भी ठीक ठीक ही है दोस्त, नहीं। चलिए अगले सवाल पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री पे देखते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री क्या है। क्वेश्चन नंबर थ्री बोल रहा है दिस इज अ कर्व, ये जनरल सवाल है, बहुत बार करवाया गया है। y equal to a x square plus b x plus c.
और बोला है क्या कि x belongs to R passes through one comma two, मतलब ये एक वन कॉमा टू पॉइंट से पास कर रहा है, and the tangent line to the curve at the origin. तो टेंजेंट लाइन कर्व पे ओरिजिन पे बोल रहा है, समझ में आया क्या? That is y equal to x, ये टेंजेंट लाइन है कहाँ पे? ओरिजिन पे। तो ओरिजिन पे अगर टेंजेंट है तो ओरिजिन पॉइंट भी उस पर लाई करना चाहिए। अगर ओरिजिन पॉइंट भी उस पर लाई करना चाहिए, यानी जीरो जीरो जो है उस पॉइंट के, उस कर्व के ऊपर होगा, समझ में आएगा। तो अब बोल रहा है क्या कि then find the possible values of A B C, और चार ऑप्शंस दोस्तों दिए हुए हैं, देख सकते हो आप, मेरे ख्याल से चार ऑप्शंस दिए हुए हैं। हालांकि ये सवाल दो सेकंड में ही क्रैक हो जाएगा क्योंकि इसके ऑप्शंस इतने वीक है ना, इतने इतने वीक हैं कि बिल्कुल ऐसे देखते ही क्रैक हो जाएगा। क्योंकि देख सकते हो कि अगर जीरो जीरो से पास करेगा सी जीरो है, सी जीरो सिर्फ और सिर्फ एक ही ऑप्शन में दिया हुआ है and that is the third option. बाकी सारे ऑप्शन में सी की वैल्यू कितने के बराबर दी हुई है, वन। तो देखते ही मेरे ख्याल सवाल क्रैक हो चुका है, यानी कि एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो अपन फोड़ के आ चुके हैं, समझ में आ रही है बात। और अगर हम बात कर रहे हैं क्या पूरी सॉल्विंग की, तो वो भी हम कर सकते हैं, तो उसका भी एक एस्पेक्ट c इक्वल टू जीरो तो हो गई। दूसरी चीज क्या देख रहे हैं कि जीरो जीरो पे स्लोप वन आ रहा है, तो let us calculate this dy by dx. तो dy by dx कितना है, two a x plus b for all x, और एट जीरो जीरो क्या है, एक मेथड हो चुका है भाई। ने क्या है कि ये सब कभी कभी क्लेवर ऑब्जर्वेशन या इस तरह का सिंपल अगर कुछ फूट, मतलब this is going to be b, क्योंकि ये जीरो हो जाएगा और हमें पता है स्लोप वन के बराबर है क्योंकि line y equal to x है, यानी कि b की वैल्यू आ गई। अब बोलोगे सर ए कैसे निकालोगे, भाई वन कॉमा टू से भी तो पास कर रहा है, तो हम लोग बोले कि इसको रखेंगे तो two equal to a plus b plus c, और b is one and c is zero, so what is the value of a, a is also one, तो a one b one and c equal to zero. बाकी सवाल देखते ही क्लियर था। अब देखिए क्वेश्चन नंबर फोर पे अब हम लोग चलने वाले हैं। आई होप आप लोग बिल्कुल बेकरार होंगे इस सवाल को देखने के लिए, तो इस बेकरारी को दूर करते हुए देखिए इस सवाल को। और ये सवाल भी काफी इजी इजी टाइप का सवाल लग रहा है मुझे, क्योंकि बोल रहा है कि for which of the following curves this kind of line is the tangent at this point. देखो सब में मैं सब तरीके से निकाल सकता हूं, लेकिन आप देखो कुछ ऑप्शंस तो मैं देख के ही रिजेक्ट कर दूंगा। जैसे पहला ऑप्शन, ठीक है, इस पॉइंट पे लिखना है अगर x square plus y square equal to seven, तो x x one y y one लगाऊंगा सेवन, तो देखो सेवन का तो यहाँ कहीं दूर दूर तक इसमें नामो निशान नहीं, यानी कि पहला ऑप्शन देखते ही मैंने डिस्कार्ड कर दिया, ठीक है। तीसरा ऑप्शन भी देखते ही डिस्कार्ड कर दिया मैंने कि देखो two x square minus eighteen y square equal to nine है। देखो दोस्त, तो ये आप समझना कि जब आप यहाँ पे एक्स एक्स वन और वाई वाई वन के लिखोगे तो बीच में एक माइनस साइन आएगा एक्स और वाई वाले टर्म में, यहाँ पे कोई भी माइनस साइन नहीं है, प्लस है, तो थर्ड ऑप्शन भी देखते ही रिजेक्ट हो गया। सेकंड वाले में जब आप वाई वाई वन लिखोगे तो वाई इंटू हाफ लिखोगे और one upon six root three x plus जो भी है x one that is three root three upon two.
whole upon two b, x plus x one upon two है, ठीक है ना। तो ये आ जाएगा। तो आप देख लो सिक्स रूट थ्री वाई या रूट थ्री वाई ले जाओगे तो स्लोप में x के साथ वन बाई सिक्स नहीं आ रहा, देखो ना रूट थ्री वाई इधर कर लो। और दूसरी ये भी चीज देख सकते हो, जब रूट थ्री वाई इधर लाओगे तो x प्लस रहेगा और y माइनस रहेगा, तो ये भी मेरे ख्याल से रिजेक्टेड है। तो फिर वैसे देखा जाए तो अगर क्वेश्चन सही है तो हमें चौथे वाले को सॉल्व करने की भी जरूरत नहीं है, but let us solve this. तो आप सिंपली देख सकते हैं कि x into three root three by two plus root sorry nine into y y one that is y into half equal to nine, ऐसा कुछ आ रहा है, ठीक है ना। तो टू उधर क्रॉस मल्टीप्लाई हो जाएगा, this is three times and this is also three times, और ये रूट थ्री भी आप काट दीजिए तो x plus root three y equal to simply two root three. तो मेरे ख्याल से ये मैच भी कर रहा है, तो I hope fourth is the correct option. बाकी तीन ऑप्शन रिजेक्ट होते ही चौथे को चेक करने की ऐसी कोई मारा मारी नहीं है। चलिए पांचवें सवाल पे चलते हैं और पांचवें सवाल को देखते हैं पहले क्या है। इस तरह के सवाल बहुत बार करवाए जाते हैं कि these two curves cut at right angles, तो स्लोप का प्रोडक्ट क्या होता है, माइनस वन। तो x इक्वल टू वाई की पावर फोर है गुरु, और x y equal to k, तो पहले निकाल लेते हैं कहाँ काटा खाटी हो रहा है, और हमें फोर के की पावर सिक्स की वैल्यू बतलानी है, राइट। तो देखते हैं क्या क्या इन्वॉल्व है टेक्निकलिटीज। तो अलग नहीं क्या कि x इक्वल टू वाई की पावर फोर है, और इन दोनों से अगर मैं हटाऊं कुछ कुछ हटाऊं तो यहां से x को k बाई वाई लिख सकता हूं ना, एंड दैट इज y की पावर फोर। तो मुझे लग रहा है y की पावर फाइव तो क्या आएगा। चलिए हाँ, एक तो ये रिलेशन आ गया और x तो आ ही जाएगा फिर यहाँ से इन टर्म्स ऑफ के बी, ठीक है ना। तो dy by D x निकालने में चलते हैं। तो पहले हम इस कर्व को डिफरेंशिएट करते हैं, तो विद रिस्पेक्ट टू x करेंगे तो ये वन और इधर आएगा four y cube d y by d x, और इधर देखिएगा, इधर मेरे ख्याल से x d y by d x और plus y equal to zero. तो d y by d x equal to क्या हो जाएगा देखना, माइनस वाई बाई एक्स। और देखो x क्या है सेकेंड इक्वेशन से, इससे x क्या है, x है आपका k बाई वाई, तो k बाई वाई मतलब minus y square by k ही तो हुआ। और अब देखना दोनों के dy by D x का प्रोडक्ट में माइनस वन करने वाला हूं, नहीं dy by D x का प्रोडक्ट में दोनों का क्या करने वाला हूं, माइनस वन। तो देखो इसका dy by D x क्या है बोलो, एट एक्स कॉमा वाई ही निकाल रहे हैं, दोनों सेम है। This is going to be this much, और इसका dy by D x ये है, तो क्या दोनों को मल्टीप्लाई करूं, यस। तो one upon four y cube into minus y square upon k equal to दोस्तों कितना आ रहा है, माइनस वन। गयो इधर से कैंसिल आउट होगा तो मुझे लग रहा है कि वन बाई वाई ना, one by y equal to four k आ रहा है। तो अब हम यहाँ से क्या करें, तो दोनों साइड फाइव पावर रेज कर दें ताकि यहाँ से देख रहे हो ना एक के आ जाए, क्योंकि अब बोलोगे सर फाइव पावर क्यों रेज करो, तो देखो भाई हमें के की वैल्यू निकालनी है तो वाई तो हटाना ही पड़ेगा, और y की पावर फाइव के है तो इधर आ जाएगा वन अपॉन वाई की power five equal to four k की पावर फाइव। तो यहाँ भी मजा आ रहा है देखकर, क्योंकि हमें फोर के की पावर सिक्स निकालना है तो एक फोर के और चाहिए, तो ये हो गया आपका वन बाई के। क्यों, Of course y की पावर फाइव इज के। तो जब आ, इसको चार से भी ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर लो दोस्त, अब बोलो क्यों, फोर के से डायरेक्ट मल्टीप्लाई कर देंगे ना, तो फोर के की पावर सिक्स अपने आप किसके बराबर आ जाएगा, फोर। तो this is going to be the final answer for four k की पावर सिक्स। देखिए अगले सवाल पे चलते हैं, आ जाइए आ जाइए आ जाइए आ जाइए, घबराइए मत, इजी है सब। ओह ये तो देखने में बहुत खतरनाक सा लग रहा है, चलिए इसको भी फोड़ देते हैं। कुछ खास नहीं बोल रहा है, there is a function f, real valued function, और एफ एक्स लिखा हुआ है three L N modulus, modulus बस पॉजिटिव के हिसाब से लिखा हुआ है, और डोमेन में वन और माइनस वन नहीं है, ये खुद ही बतला चुके हैं पहले ही, तो ठीक है, हम सब बातों का सम्मान करते हैं। एल एन mod एक्स का पता है ना, वन बाई एक्स होता है डेरिवेटिव, मैं बहुत बार क्लास में बतलाता हूँ आपको। तो इंक्रीजिंग इंक्रीजिंग की बात कर रहे हैं, ठीक है ना, तो mod वर्ड से देख के भ्रमित मत हो जाना कि सर मैं greater than zero less than zero case बनाऊंगा, ठीक है। मैंने पहले ही बतलाया है कि L N mod x has derivative what, one by x. This is very simple, क्योंकि अगर आप एल एन mod एक्स का डेरिवेटिव लिख रहे हो for x positive, that is simply one by x, क्योंकि mod पॉजिटिव से खुलेगा। कोई बोले कि सर एक्स नेगेटिव के लिए डेरिवेटिव बतलाओ, तो mod एक्स माइनस एक्स होगा, तो एल एन माइनस एक्स का वन बाई माइनस एक्स और माइनस एक्स का माइनस वन, तो फिर से वन बाई एक्स आएगा। यानी एल एन mod एक्स का हमें बिल्कुल भी चिंता नहीं है, वन बाई एक्स, कोई mod वर्ड का दिमाग नहीं लगाना है। तो देखिए, और जीरो पे डिफाइन नहीं होगा ऑफकोर्स नहीं। तो ले कि थ्री अपॉन कितना आ जाएगा, x minus one upon x plus one, और फिर x minus one into x plus one का डेरिवेटिव, तो मेरे ख्याल से क्वोशेंट रूल तो एक्स प्लस वन का होल स्क्वायर और ऊपर एक्स प्लस वन और एक्स माइनस वन का तो वन हो जाएगा और माइनस एक्स प्लस वन, मेरे ख्याल से ठीक है यहाँ तक। Minus two upon x minus one का whole square with a negative sign, तो minus minus plus, x is gone और एक एक्स प्लस वन और गया, ताल से ताल मिला। अब इन दोनों को देखकर one upon x minus one तो कॉमन आ रहा है, आन दो आन दो आन दो, और हम ले three upon x plus one plus two upon x minus one, जान दो, गड़बड़ हो गया थोड़ा सा। हम लोग बोल सकते हैं क्या कि ये जो टू है यहाँ भी एक आ रहा है, ये यहाँ पे भी एक टू आ रहा है, तो मेरे ख्याल से two upon x minus one क्या आ रहा है, कॉमन आ रहा है, तो मेरे ख्याल से इसको थोड़ा सा हटा देते हैं और इसको भी थोड़ा सा हटा देते हैं और अब इसको पकड़ लेते हैं। तो मेरे ख्याल से आप देखो इसमें से टू आ गया बाहर और ये वन आ जाएगा। अब मेरे ख्याल से थोड़ा थोड़ा एलसीएम लेते हुए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, आइए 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 सब लोग आइए। तो ले कि देखिए नीचे तो x माइनस वन होगा और इसके एलसीएम में x plus one into x minus one होगा, दिख रहा है क्या, वेरी गुड। और हम लोग बोल रहे हैं ऊपर क्या होगा, टू तो कॉमन हो गया है, three x minus three plus x plus one, so this is going to be four x minus two, four x minus two से टू बाहर निकाल लो, तो two x minus one x minus one का square x plus one, baby curve method, हम्म, बेबी कर्व मेथड नहीं, इससे हम लोग साइन चेक कर सकते हैं कि मोनोटोनिक कहाँ है कहाँ नहीं है। तो चलिए मोनोटोनिसिटी चेक कर लेते हैं। तो मेरे ख्याल से तीन पॉइंट आ रहे हैं, माइनस वन, हाफ और साफ, सॉरी वन। तो इधर प्लस, शायद मैंने थोड़ा साइन उल्टा लगा दिया जी। तो हम लोग इसको हटाइए और यहाँ x माइनस वन का होल स्क्वायर लिखिए, तो प्लस और इधर ही प्लस, क्योंकि x माइनस वन का पावर देख लो भाई, फिर इधर माइनस और इधर प्लस। तो इंक्रीजिंग के लिए माइनस इन्फिनिटी से माइनस वन देख लीजिए, ऑप्शन वाइज ही देख लीजिए ना, बात ही खत्म करते हैं ना जी। माइनस इन्फिनिटी से माइनस वन एंड हाफ से इन्फिनिटी, समझ में आएगा। तो मेरे ख्याल से ये सब कुछ आपको क्लियर होगा। ऑफ कोर्स वन नहीं आएगा, ठीक है ना, अब उसमें ज़्यादा हम कुछ नहीं कर सकते, वन हटा दीजिएगा। तो फर्स्ट ऑप्शन मेरे ख्याल से क्लियर है, जो मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर है, मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर वो फर्स्ट ही है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन को, और सेवन देख के ही समझ में आ रहा है कि mod x into sine one by x है और फंक्शन के बारे में पूछ रहा है कि कैसा होगा। तो कोई भी इंटरवल ले लें, जीरो से इन्फिनिटी या माइनस इन्फिनिटी जीरो, तो जो साइन वन बाई एक्स का जो नेचर है, राइट, जो कि uh, क्या करता है, हाईली ऑसिलेट करता है in the close neighbourhood of zero, right. तो ऑफ कोर्स हम लोग बोल रहे हैं क्या कि टू mod एक्स जो उसका फर्स्ट पार्ट है, अगर आप ध्यान से देखें तो टू mod एक्स है, राइट, तो इसको तो रहने देते हैं अपन। Minus mod x into sine one by x है, तो एक्स पॉजिटिव नेगेटिव बस साइन का असर आएगा, ठीक है ना, एक्स पॉजिटिव होगा या नेगेटिव तो एक्स खुलेगा या माइनस एक्स, जीरो के आसपास ये क्लोज टू जीरो रहेगा, समझ में आ गया। ये वाली क्वांटिटी की बात अगर हम करें, ध्यान से सुनना, कि हम लोग बोल रहे हैं कि ये जो साइन वन बाई एक्स होगा ये हाईली ऑसिलेट करता है, तो आप देखोगे जैसे पॉइंट होगा one by pi, two by pi, three by pi, तो this is going to be something finite and this is going to be always zero. तो यानी one by pi, two by pi, three by pi पे बार बार जीरो हो रहा है, तो ऑफकोर्स फंक्शन को बार बार ऊपर नीचे होते हुए जीरो की तरफ आना पड़ेगा, क्योंकि जैसे अगर आप मान लो कि वन बाई वन करोड़ पाई और वन बाई वन करोड़ वन पाई दो अगर एक्स की वैल्यूज लो, समझ में आएगा, तो उसके बीच में ये कोई ना कोई वैल्यू तो ले रहा होगा, positive negative whatever be the value, समझ में आएगा। लेकिन अगर हम बात करें इस फंक्शन की, तो ये तो जीरो लेने की कोशिश करेगा और जिसकी वजह से हाई ऑक्सीलेशन रहने के कारण हम लोग बोल सकते हैं फंक्शन का नॉन मोनोटोनिक होना तय है। तो मेरे ख्याल से question number seven was quite easy to guess अगर आप साइन वन बाई एक्स के नेचर को अच्छे से जानते हो। चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर एट पे। ओ क्वेश्चन नंबर एट में बतलाना है कहाँ इंक्रीज कर रहा है कहाँ डिक्रीज कर रहा है, तो मुझे लग रहा है कि फंक्शन को डिफ्रेंशिएट करना ही पड़ेगा, राइट। तो let's differentiate this particular function. F x is, I hope, direct लिख देते हैं F dash x, F x तो दिख ही रहा आपको, twelve x square minus six x upon six, right, और minus two cos x, right, और टू एक्स माइनस वन का तो पहले टू आ जाएगा और कॉस एक्स और plus two x minus one छोड़ दीजिए जिंदा और साइन एक्स।
तो देख सकते हो कि इधर से भी सिक्स कैंसिल आउट होने का two x square minus x that is x into two x minus one हो रहा है, ये गया। और यहाँ से भी two x minus one sine x type की चीज़ आ रही है। इनफैक्ट मुझे लग रहा है कि एक माइनस साइन आएगा, क्योंकि कॉस का माइनस होता है ना साइन, तो यहाँ पे माइनस लगा देते हैं, यहाँ पे भी माइनस लगा देते हैं। तो two x minus one into x minus sine x, sine x less than x कुछ uh, सुना होगा आपने शायद नहीं, तो मेरे ख्याल से ये चीज़ तो शायद पॉजिटिव सी है ना, तो of course sine x less than x, हाँ x greater than half to infinity में हम लोग बोल सकते हैं क्या इंक्रीज कर रहा होगा, ठीक है। तो एट का फर्स्ट ऑप्शन आ जाएगा। अगले सवाल पे बढ़ते हैं, राइट, सब लोग तैयार? नाइन, ओहो काफी भारी सा सवाल लग रहा है। तो बोल रहा है क्या कि देयर इज दिस फंक्शन और तीन पार्ट में डिवाइडेड है, और बोल रहा है कि इज इंक्रीजिंग, तो ए की वैल्यू, तो इंक्रीजिंग में देखो जो सबसे पहला वाला पार्ट है माइनस फिफ्टी फाइव एक्स, तो x less than minus five पे तो गिरेगा ही ना, बहुत गिरा हुआ है। तो देखो जैसे अगर हम ऐसे नॉर्मली इसका ग्राफ ऐसे फील दिला रहा हूँ मैं तो, बाकी तो मैं कुछ नहीं बोल रहा हूँ। तो देखो माइनस फिफ्टी फाइव एक्स है तो कुछ ऐसा आ रहा होगा, स्ट्रेट लाइन है ना भाई, जीरो से पास कर रहा होगा तो माइनस फाइव पे कुछ वैल्यू आएगी फिफ्टी फाइव इंटू फाइव, तो इधर तो गिरा हुआ है, तो इधर तो इंक्रीजिंग का मतलब नहीं है। अच्छा चलिए माइनस फाइव से फोर में देखते हैं, तो इसको डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा, तो ये फंक्शन आ रहा है आपका three x square six x square sorry minus six x और माइनस वन ट्वेंटी, तो ऐसा है। तो six into x minus five into x plus four, तो क्या हो रहा होगा माइनस फाइव से फोर में ही, माइनस फाइव से फोर में ये क्वांटिटी तो लेस देन फाइव है, तो ये नेगेटिव ही हो रही होगी नहीं। और माइनस फोर के अगर आगे बात करें तो ये वाला बोलो नेगेटिव, सॉरी पॉजिटिव, और इधर तो नेगेटिव होगा, तो हमें इंक्रीजिंग निकालना है ना, ठीक है। तो ये वाली चीज़ में अपन को इंक्रीजिंग आ रहा है माइनस फाइव से माइनस फोर, तो देख लो आप कौन सा ऑप्शन है, एक ही ऑप्शन दिख रहा है फोर्थ, तो फोर से इन्फिनिटी आएगा। इसके आगे अगर आप चेक करोगे तो आंसर आ चुका है, ठीक है। ये माइनस फाइव से माइनस फोर और किसी ऑप्शन में तो मुझे नहीं दिख रहा है, ठीक है ना, तो आंसर तो आ चुका है। अच्छा इसको भी डिफ्रेंशिएट करोगे तो six x square minus six x minus छत्तीस, तो सिक्स बाहर x square minus x minus six, तो x minus three into x plus two, तो चार के आगे देखोगे तो ये भी पॉजिटिव ये भी पॉजिटिव, तो यानी इधर भी इंक्रीज करेगा, तो यूनियन फोर से इन्फिनिटी, ऑप्शन डी। तो काफ़ी इजी इजी सवाल है, कुछ भी खास लग नहीं रहा। आ, दसवें पे चलते हैं, आइए। हाँ मतलब मेहनत तो होनी चाहिए ना, मतलब ये कुछ भी इसलिए नहीं लग रहा है कि अगर आपने इस तरीके से सवाल अच्छी तरीके से मेहनत किए हैं, ठीक है, तो हो जाएगा। तो रोलेज थ्योरम इस तरह के सवाल बहुत बार करके देख चुके हैं। रोलेज थ्योरम मतलब f of one equal to f of two करेंगे तो फट से एक इक्वेशन आ जाएगी one minus a plus b minus four f of one. F of two मतलब eight minus four a plus two b minus four, right. तुम जाओ, इसको इधर लाओगे तो मुझे लग रहा है थ्री ए और माइनस बी इक्वल टू इधर एट है ना बस, और एट माइनस वन क्या हो जाएगा सेवन, माइनस कहाँ से आ गया। तो पहली इक्वेशन तो ये बन गई, f dash four by three zero, तो इसका डेरिवेटिव लिखो three x square minus two a x plus b, और फोर बाई थ्री मतलब सोलह बटा नौ, तो सोलह बटा तीन minus eight a by three और plus b equal to zero. तो मुझे लग रहा है थ्री से मल्टीप्लाई कर दें तो eight a minus three b ना है, उधर ले जाओ ना, इक्वल टू सोलह। इसको थ्री से मल्टीप्लाई करके घटा दो यार, तो तीन तिया नौ ए माइनस ए इज ए, और ये थ्री भी साफ, और इक्कीस में सोलह गया पाँच, तो ए पाँच आ रहा है, पंद्रह पंद्रह सात ग्यारह है, बी आठ आ रहा है, तो फाइव कॉमा एट आपको पहले ऑप्शन में ही दिख रहा है, राइट। अब आगे बढ़ते हैं, दसवें के बाद आ रहे हैं आपके सामने ग्यारहवां सवाल। ये तो बहुत बार हमने करके देखा है, खुद jee main ने इसको बहुत बार पूछ रखा है। नहीं, इस तरह के केसेस में आपको याद होगा तो मैंने बार बार कहा है, बार बार कहा है, लगातार कहा है, धुआंधार कहा है, क्या कि आप mod of x minus y से एक बार डिवाइड कर लीजिए। तो जैसे ही आप mod of x minus y से डिवाइड करके दोनों साइड लिमिट ले लोगे, y is approaching x, तो ये कुछ ऐसा बनेगा। कैसा बनेगा? ऐसा। मैंने डायरेक्टली लिख दिया mod of x minus y से डिवाइड करके। तो आपको एक चीज़ समझ में आ रही है कि right hand side when y is approaching x is zero, और ये f x minus f y upon x minus y है, तो ये मॉडुलस एफ डैश एक्स हो जाएगा, क्योंकि स्लोप सीकेंट का टेंजेंट के स्लोप बदल जाएगा। मॉडुलस नेगेटिव नहीं होता है तो जीरो होना पड़ेगा। एफ डैश एक्स जीरो मतलब एफ एक्स क्या होगा? कांस्टेंट। कांस्टेंट में देखिए एफ जीरो वन दिया हुआ है, तो मतलब एफ एक्स भी हमेशा वन होगा। तो साफ साफ दिख रहा है कि f x is going to be positive for all x belongs to R. तो सीधा सीधा चौथे ऑप्शन पे आप जंप कर जाइए, कूद जाइए, छड़ाप से आ जाइए बारहवें सवाल पे आ जाइए दोस्तों। बारहवां सवाल देखकर थोड़ा सा गला सूख रहा है नहीं, बट डर के आ, आ, हाँ डर के आगे जीते। बोले a be an integer such that all the real roots of the equation. A एक तो बोला इंटीजर है और all the real roots of which equation की बात कर रहे हैं। ये इक्वेशन थोड़ा खतरनाक सा ही दिख रहा है। टू एक्स की पावर फाइव प्लस फाइव एक्स की power four plus ten x cube plus ten x square plus ten x, बाप इतना खतरनाक equation, plus ten x lies in the interval a to a plus one. इसके रूट्स की बात हो रही है दोस्तों।
तो इसका अगर ग्राफ बनाएं तो ही शायद कुछ मज़ा आएगा। तो अगर आप इसको एफ एक्स मानोगे तो इसमें भी देखो दस दस करके आ रहा है बहुत सारी चीज़। तो एफ डैश एक्स दसेगा, टेन एक्स की पावर फोर मैं लिख रहा हूँ बस, और ये ट्वेंटी एक्स की पावर थ्री तो टू एक्स क्यूब हो गया, और थर्टी एक्स स्क्वायर तो थ्री एक्स स्क्वायर हो जाएगा, और ट्वेंटी एक्स तो मतलब टू एक्स, टेन निकाल चुका हूँ इसलिए बोल रहा हूँ सब, और प्लस टेन तो दैट इज वन। ये दिख रहा है पैलिंड्रोम टाइप की फील आ रही है ना, तो क्या करते हैं इसमें एक्स स्क्वायर बाहर, यस यस यस, और फिर ये बनेगा एक्स स्क्वायर और लास्ट वाला वन बाई एक्स स्क्वायर, ये वाला वन बाई एक्स स्क्वायर हो गया ना गुरु। और ये देखना टू एक्स और plus two by x, x square बाहर निकाला प्लस थ्री। तो I hope this is ten of x square into कितना हो जाएगा x plus one by x का होल स्क्वायर और plus two into x plus one by x. और यहाँ देखना ए प्लस बी का होल स्क्वायर तो a square plus b square तो आएगा, प्लस टू ए बी आएगा तो प्लस वन हो गया। पता नहीं सही है गलत, मुझे तो यही समझ में आ रहा है दोस्तों। तो ये भी मेरे ख्याल से पॉजिटिव ही लग रहा है मुझे तो, टेन एक्स स्क्वायर अगर सब कुछ सही है तो ये भी एक परफेक्ट स्क्वायर ही लग रहा है। तो आप चाहो तो एक्स स्क्वायर अंदर फिर से ठेल दो, तो x square plus x plus one का होल स्क्वायर, पता नहीं सही या गलत तो मुझे लग रहा है। एफ डैश एक्स तो पॉजिटिव आ रहा है दोस्तों, वैसे बहुत देर से दिख रहा है पॉजिटिव, क्योंकि x plus one by x भी greater than equal to two ही होता है, तो आ, नहीं पॉजिटिव नेगेटिव नहीं, ठीक है। अब यहाँ से पॉजिटिव दिख रहा है, देखो इसका एक ही रूट होगा, नहीं ऑफकोर्स पाँच डिग्री का है ना, और थ्रू आउट पॉजिटिव है तो माइनस इन्फिनिटी पे भी माइनस इन्फिनिटी हो लेगा, जीरो पे पॉजिटिव है और फिर ये ऐसा जाएगा नहीं जीरो कॉमा टेन। तो मुझे दिख रहा है कि नेगेटिव साइड ही रूट रहेगा, तो जैसे माइनस वन पे इसकी वैल्यू निकाल के देखूँ क्या, तो एफ ऑफ माइनस वन दिख रहा है मुझे माइनस टू, पॉजिटिव नेगेटिव बस देख लेते हैं, ठीक है ना, plus five minus ten plus ten साफ, माइनस टेन प्लस टेन साफ, तो ये फाइव हो गया और ये माइनस टू हो गया। मुझे लग रहा है थ्री पॉजिटिव वैल्यू है माइनस वन पे, मतलब माइनस वन इधर कहीं होगा। माइनस टू पे वैल्यू देख लेता हूँ एक बार, तो माइनस चौंसठ अस्सी पॉजिटिव आ रहा है, अच्छा माइनस एट माइनस एट्टी ये गया, फिर फोर्टी माइनस ट्वेंटी और प्लस टेन, नहीं सॉरी हाँ फोर्टी माइनस ट्वेंटी और प्लस टेन ठीक लग रहा है मुझे, तो फिफ्टी नेगेटिव आ रहा है, आ गया भाई।
माइनस टू से माइनस वन के बीच में रूट आ रहा है, तो ए की वैल्यू अगर रूट ए से ए प्लस वन था ना, अभी बदलाया, रूट ए से ए प्लस वन था, तो ए की वैल्यू डेफिनेटली माइनस टू रही होगी, तभी माइनस टू से माइनस वन रूट आएगा। और mod ऑफ ए पूछ रहा है तो सीधा सीधा आंसर किसके बराबर आ जाएगा, टू। तो एक तो ये है। दूसरा क्या है कि मेरे को देखो इसमें एक और अप्रोच समझ में आ रहा है क्योंकि इसको देखकर मेरे को ना कुछ कुछ बाइनोमियल की फील आ रही है, five C zero, five C one. तो मैं एक बार ट्राई करके देख लेता हूँ, शायद कुछ बैठ रहा हो। तो मुझे लग रहा है कि टेन एक्स प्लस टेन ऐसा ही कुछ है, राइट। तो एक्स की पावर फाइव को दो बार तोड़ देते हैं और इसको फाइव सी जीरो लिख देते हैं, five C zero is one, five को लिख देते हैं फाइव सी वन एक्स की power four plus five C two x cube और five C three x square और plus five C three x square five C one ना, sorry five C one five C two five C five C four sorry, और एक्स और प्लस कितना आएगा शायद फाइव एक्स, नहीं नहीं एक और आएगा फाइव सी फाइव और प्लस मेरे ख्याल से फाइव एक्स और प्लस नाइन। ये समझ में आया ये सब क्या हुआ? देखो ये तो same back to pavilion, sorry x की पावर फाइव दो बार तोड़ दिया तो एक इधर आ गया, ये वाला सेम है, ये वाला सेम है, ये वाला सेम है, और इसमें देखो फाइव एक्स छूटा था तो फाइव एक्स इधर रख दिया और इसमें से एक वन लेकर नौ इधर लिख दिया। तो मुझे लग रहा है कि देखो इधर एक्स की power five plus five x plus nine आ रहा है और ये जो है ना ये पूरा का पूरा है एक्स प्लस वन की पावर फाइव का एक्सपेंशन, तो negative of x plus one की पावर फाइव। मैंने दोनों को दोनों साइड इसलिए भेज दिया है कि मुझे एक बार देखकर तो फील आ जाए। देखो एक साइड भी रख दोगे तो कोई दिक्कत तो लग नहीं रही है क्योंकि अपन को दिख रहा है कि इसका डेरिवेटिव पॉजिटिव ही आ जाएगा। अच्छा तो देखो डेरिवेटिव पॉजिटिव यहाँ से डायरेक्ट भी दिख रहा है मुझे, ये इक्वल टू जीरो हो गया, तो डायरेक्ट भी मुझे दिख रहा है कि भाई साहब एक डेरिवेटिव इसका पॉजिटिव आ रहा है, फोर एक्स की पावर फोर, सॉरी फाइव एक्स की power four positive plus five positive, nine का तो खत्म, और five into x plus one की पावर फोर पॉजिटिव। समझ में आएगा? तो मेरे ख्याल से डायरेक्ट दिख रहा है कि ये पॉजिटिव ही होगा इसका डेरिवेटिव, या फिर हम इसको दोनों को थोड़ा सा अलग अलग कर दें। जैसे मान लो मैं ऐसा कह रहा हूँ, जो अभी लिखा था थोड़ी देर पहले कि ऐसा लिख दिया, तो दोनों पाँच डिग्री का ही है और एक इंक्रीजिंग है एक डिक्रीजिंग है। इसकी बात करें हम तो माइनस इन्फिनिटी पे माइनस इन्फिनिटी, इन्फिनिटी पे इन्फिनिटी, डेरिवेटिव पॉजिटिव थ्रू आउट निकले इंक्रीज करेगा, जीरो पे वैल्यू नाइन, तो कुछ ऐसा आएगा। और इन्फ्लेक्शन पॉइंट भी इसका शायद मुझे लग रहा है जीरो पे आएगा, ये कहीं ना कहीं काट रहा होगा। तो माइनस वन पे इसकी वैल्यू एक बार देखें क्या क्या आ रही है, माइनस वन।
माइनस फाइव और प्लस नाइन, थ्री, तो माइनस वन में पॉजिटिव वैल्यू आ रहा है, मतलब इधर कहीं होगा माइनस वन पॉजिटिव। माइनस टू पे इसकी वैल्यू क्या है, इधर वाले की देखना एक बार, minus thirty two, minus ten और प्लस नाइन, देखो ध्यान से, तो ये नेगेटिव वैल्यू है और इसकी वैल्यू कितनी आएगी माइनस टू पे, मुझे लग रहा है माइनस टू पे इस वाले की जो वैल्यू आएगी, ये ग्राफ शायद negative minus infinity plus infinity ऐसे जाएगा ना, मुझे ऐसा लगता है ना कि ये भी पाँच डिग्री वाला ही है, समझ में आ रहा है क्या, और माइनस इन्फिनिटी भी प्लस इन्फिनिटी जा रहा होगा और थ्रू आउट डिक्रीज कर रहा होगा, राइट, ठीक है मेरे ख्याल से माइनस वन पे ज़ीरो होते हुए जाएगा ऐसा कुछ, और ज़ीरो पे इसकी वैल्यू नेगेटिव है, ऐसा कुछ हो रहा होगा, ठीक है। तो ये जो रूट होगा ना <laughs> इसी पे बात बन रही होगी। तो मुझे लग रहा है कि माइनस टू पे इसका हाइट देख लो एक बार, तो इसका माइनस टू पे हाइट शायद नेगेटिव आ रहा है, तो माइनस टू इधर कहीं आ रहा होगा, यानी डेफिनेटली माइनस टू से माइनस वन के बीच में इसका एक रूट तो बनता है, ठीक है जी। तो यहाँ से भी देख सकते हो आप, आपके ऊपर। चलिए आगे बढ़ते हैं, तो अगले सवाल पे बढ़ते हैं। अगला सवाल क्या है, the range of a belongs to R for which this has critical points. Critical points मतलब f dash x equal to क्या होना चाहिए, जीरो। तो क्रिटिकल पॉइंट्स में डेरिवेटिव जीरो मतलब होना चाहिए, ये चीज़ का ध्यान रखना है। तो ले कि एफ एक्स को थोड़ा सिंप्लीफाई कर लेंगे, चलिए आइए आप लोग भी आ जाइए। तो एफ एक्स इक्वल टू क्या है, four a minus three x plus l n five, और इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई करके लिख रहा हूँ a minus seven, cot x by two को कॉस अपॉन साइन कर देना, एक साइन कट जाएगा, ये साइन एक्स बन जाएगा, दिख रहा है ना, sine square x by two into cot x by two को कॉस अपॉन साइन, एक साइन कटेगा, sine x by two cos x by two, एक टू भी है तो ये बन जाएगा, ठीक है। अच्छा एक चीज़ का ध्यान रखना, x is not equal to two n pi भी दिया हुआ है, मतलब डोमेन से निकाल दिया है इसको। तो एफ डैश एक्स हो गया four a minus three constant common x plus l n five का वन और plus a minus seven into cos x, तो this has to be zero, right. और एक्स टू एन पाई नहीं होगा तो मतलब कॉस हो गया वन ना, तो यानी कि हम लोग बोल रहे हैं क्या कि x not two n pi मतलब four a plus minus three plus a minus seven, मतलब इस ए की बात करें, ए शायद टू नहीं होना चाहिए।
ठीक है, क्योंकि ए इक्वल टू टू जब लोगे ना तुम तो कॉस एक्स वन हो रहा होगा, तो एक्स टू एन पाई आएगा, तो वो नहीं है, तो इसलिए ए भी टू नहीं होना चाहिए। तो आप देख सकते हो कि इसको लिखोगे कॉस एक्स को तो three minus four a upon a minus seven, और क्रिटिकल पॉइंट्स होना मतलब ज़ीरो होना चाहिए, तो इसकी वैल्यू माइनस वन से वन होनी चाहिए इसके हिसाब से तो, और इसकी वैल्यू माइनस वन से वन चलिए रख देते हैं। तो mod लिख दूँ क्या सीधा ही, mod three minus four a upon a minus seven should be less than equal to one, right. और यहाँ से हम लोग बोले कॉस एक्स वन नहीं हो सकता है ना, कि माइनस वन हो सकता है। चलो बाद में निकाल देंगे, दोनों साइड स्क्वायर कर लो, स्क्वायर कर सकते हैं ना, क्योंकि ऐसे लिख सकते हैं mod of four a minus three is less than equal to modulus of a minus seven. Cos x one नहीं होगा, ध्यान रखना। और इधर हम लोग बोलेंगे क्या कि sixteen a square a square, तो मेरे ख्याल से फिफ्टीन ए स्क्वायर हो जाएगा, राइट। चार तिया बारह दूनी चौबीस ए और सात दूनी चौदह, तो मुझे लग रहा है कि माइनस टेन ए, तीन तिया नौ उनचास, तो माइनस चालीस less than equal to zero. एक फाइव भी कॉमन आ रहा है, ठीक है, तो फाइव मतलब three a square minus two a और माइनस एट ना, तो मेरे ख्याल से minus six a plus four a पे टूटेगा, तो मेरे ख्याल से ए माइनस टू आ रहा है और इधर से आ रहा है थ्री ए प्लस फोर ना, तो जो ए की वैल्यू है टू नहीं होनी चाहिए, पहले ही बता चुका हूँ मैं, माइनस फोर बाई थ्री से two open, minus four by three से टू ओपन, तो मेरे ख्याल से ये शायद क्लोज नहीं है, ये ओपन ही होगा एग्जामिनेशन में, मतलब मेरे ख्याल से ऑप्शंस में, बाकी आप देख लीजिएगा, ठीक है ना। आ, तो शायद सेकंड वाला ही ऑप्शन अपन पकड़ेंगे। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल पे। ओ माय गॉड, ये भी बहुत बार आ चुका है, jee advanced भी पूछ चुका है इस तरह के सवाल। तो f x is a six degree polynomial, coefficient of this is one, x की पावर सिक्स का कोफिशिएंट वन है, तो एक्स की पावर सिक्स होगा, और वन और माइनस वन फिर इसका डैश जीरो हो रहा है। और ये चीज़ बड़े मज़ेदार सी कंडीशन देती है, ये दिया हुआ दोस्तों वन के बराबर, सही है क्या? तो यानी कि देखो उसमें एक्स स्क्वायर एक्स और बाकी सारे टर्म्स नहीं हो सकते हैं कांस्टेंट, क्योंकि नहीं तो लिमिट ही एग्जिस्ट नहीं करेगा। तो सोचो ना इसमें छः डिग्री का पॉलिनोमियल पटक दो आप, एक्स स्क्वायर एक्स वाले टर्म्स अगर हो तो एक्स क्यूब नीचे है, तो एक्स स्क्वायर और एक्स वाले टर्म से लिमिट क्या हो जाएगा, इन्फिनाइट की तरफ आएगा, तो वो पॉसिबल नहीं होगा। यानी कि हम लोग बोलेंगे इसको ऐसे लिख सकते हैं, और बी एक्स की पावर फोर और एक्स क्यूब लिखना पड़ेगा, तभी देखो ना एक्स क्यूब से डिवाइड कर दो आप, तो स्टार्टिंग वाले जो टर्म्स होंगे उसकी लिमिटिंग वैल्यू जीरो आ रही होगी, इसकी वन आ जाएगी, समझ में आएगा। और बाकी आगे के टर्म रहेंगे तो लिमिट एग्जिस्ट नहीं करेगा। तो इसका डेरिवेटिव वन और माइनस वन पे जीरो हो रहा है, तो तुम लोग कर लोगे इसके आगे मेरे ख्याल से सिक्स एक्स की power five plus five a x की पावर फोर।
चलिए मैं इसका आंसर आपको दे देता हूँ, इसके आगे आप लोग कर लीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ वन और माइनस वन रखकर आप ए और बी की वैल्यू निकाल लीजिएगा और फाइव टाइम्स एफ ऑफ टू आता है वन हंड्रेड फोर्टी फोर। मैं ए की वैल्यू बतला देता हूँ जो आती है, शायद ए की वैल्यू आती है minus of three by five, ये मैंने निकाल रखा है, और बी आता है शायद माइनस थ्री बाई टू, आप एक बार चेक भी कर लीजिएगा। तो मेरे ख्याल से काफ़ी ईजी है, कर लीजिएगा। Okay, moving ahead, question number fifteen. Oh, shortest distance. तो शॉर्टेस्ट डिस्टेंस तो ये बहुत बार हो चुका है, नहीं? X minus y equal to one and x square equal to two y बतलाया हुआ है बार बार। अभी कुछ दिनों पहले कोनिक भी कर रहा था, शायद उसमें भी इस तरह का मैंने कोई सवाल लिया था, सेम लिया हो तो अलग बात है। तो y इक्वल टू ये एक्स स्क्वायर बाई टू हो गया और ये हो गया आपका y equal to x minus one वाला। और मैंने बतलाया था शॉर्टेस्ट डिस्टेंस के हिसाब से ये दोनों पैरेलल होगा। aod में ये कॉन्सेप्ट हम बार बार देखते हैं। तो यानी कि जो भी पॉइंट पे स्लोप निकालोगे, जैसे इसका स्लोप निकालोगे तो d y by d x क्या आएगा, एक्स, तो इसका स्लोप वन के बराबर ही होना चाहिए, ये सब क्लास में बतलाया जाता है। तो x अगर वन है तो y हाफ हो गया, और वन कॉमा हाफ से इसका मतलब मुझे नहीं पता कहाँ जाएगा, आप देख लेना। वन कॉमा हाफ से इसका परपेंडिकुलर डिस्टेंस निकाल लीजिएगा, वही शॉर्टेस्ट होगा। तो वन कॉमा हाफ से निकालोगे भी तो मुझे लग रहा है one upon two root two type है। तो काफ़ी ईजी है अगर आपने क्लास अच्छे से करी हुई है इस तरह के सवालों की। मक्खन निकलेगा भाई, मक्खन। ओ, maximum slope of the curve, ये तो काफ़ी कंफ्यूज करने वाला सवाल लग रहा है। तो भाई maximum slope of the curve कुछ खास नहीं, मतलब स्लोप को मैक्सिमाइज करना है। तो चलिए इसको डिफ्रेंशिएट कर लें, इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे तो स्लोप आएगा, यानी d y by d x four x cube है ना, तो टू एक्स क्यूब आ गया, minus fifteen x square plus thirty six x, right. इसको मैक्सिमाइज करना है, तो इसको हमने कोई बोल दिया फंक्शन जी एक्स, यानी इसके डेरिवेटिव पे बात करूंगा, आज जब बात करता हूं तो six x square minus thirty x plus thirty six, तो सिक्स बाहर आते ही x square minus five x plus six, तो x minus two x minus three, right. और दो पॉइंट आए हैं जहां मैक्सिमम मिनिमा जो भी ये आता रहेगा। आप चाहो तो साइन चेंज चेक कर लो, two three plus minus plus, क्या निकालना है, मैक्सिमम स्लोप, तो इंक्रीज देन डिक्रीज, टू पे आएगा मैक्सिमम स्लोप, टू पे इसकी वैल्यू निकाल लो, टू पे दो दूनी चार दूनी आठ, सोलह, सोलह सौ, अच्छा ये sorry <laughs> no no no, actual point पे जाना पड़ेगा आपको, तो सोलह बटा दो आठ आएगा उसका, माइनस आठ पच्चीस चालीस प्लस दो दूनी चार बहत्तर अड़तीस, तो मेरे ख्याल से माइनस अठहत्तर टू ही आ रहा है लग रहा है, अस्सी में से अठहत्तर गया ही आ रहा है। तो I hope this is two comma two. तो आज का सफ़र यहाँ पे ख़त्म करते हैं। This was the last question of application of derivative. I hope you must have thoroughly enjoyed the session. अगर आपको रियली पसंद आए तो शेयर भी कर दीजिएगा, और जो लोग टी वाई क्यूज़ नहीं कर रहे हैं वो टी वाई क्यूज़ शानदार तरीके से करिए। तो मिलते हैं अगले सेशन में, तब तक के लिए आप लोग अपना ध्यान रखें, मस्त रहें, खुश रहें। Bye bye, take care, see you all.